नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
जैक बारहवीं की बोर्ड फिजिक्स परीक्षा रद्द करने वाला विज्ञापन fake. Jharkhand academy council JAC ने बारहवीं की बोर्ड की फिजिक्स परीक्षा रद्द करने वाला विज्ञापन पर स्पष्टीकरण दिया है। जैक सचिव एम के सिंह ने कहा है कि सोशल मीडिया पर इंटर की फिजिक्स परीक्षा रद्द करने वाला विज्ञापन फेक है। जैक द्वारा ली जाने वाली मैट्रिक और इंटर की कोई भी परीक्षा रद्द नहीं की गई है। व्हाट्सएप या अन्य सोशल मीडिया पर सुबह से जो विज्ञापन सर्कुलेट हो रहा है वह एक अफवाह है। किसी भी विद्यार्थियों को परेशान होने की जरूरत नहीं है। बता दें कि रविवार सुबह से Jharkhand एकेडमिक काउंसिल का एक विज्ञापन सोशल मीडिया में सर्कुलेट हो रहा है, जिसमें लिखा हुआ है कि 22 मार्च को ली गई इंटर की भौतिक परीक्षा को रद्द कर दिया गया है। रद्द की विषयों की परीक्षा 3 अप्रैल को प्रथम पाली में आयोजित की जाएगी। ऐसे में विद्यार्थियों में असमंजस बना हुआ था। Jharkhand के 10 प्रतिशत लोग भी नहीं भेज पाते ईमेल। Jharkhand के 10 प्रतिशत से भी कम लोग ईमेल भेज पाते हैं। ग्रामीण क्षेत्रों की स्थिति तो और भी खराब है, जहां 5 प्रतिशत से भी कम लोग ईमेल भेज पाते हैं। दूसरी ओर शहरी क्षेत्र में ईमेल भेजने वालों लोगों की संख्या लगभग 24 प्रतिशत है। भारत सरकार के राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय द्वारा पूरे देश में कराए गए बहुसंकेतक सर्वेक्षण में यह बात सामने आई है। बता दें, सर्वेक्षण की रिपोर्ट मार्च 2023 में जारी हुई है। रिपोर्ट के अनुसार पूरे देश में 15.6 लोग ईमेल भेजने का काम करते हैं। सर्वेक्षण में यह बात सामने आई है कि इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के उपयोग में Jharkhand के लोग न केवल राष्ट्रीय औसत बल्कि कई राज्यों से भी पीछे हैं। रिपोर्ट के अनुसार Jharkhand में दो प्रतिशत लोग भी पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन बना पाते हैं। इनमें टेक्स्ट, फोटो, वीडियो, चार्ट का इस्तेमाल पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में शामिल है। देवघर में पाँच नए कोरोना संक्रमित, सभी क्वारंटीन। देश भर में कोरोना के मामलों में एक बार फिर बढ़ोतरी शुरू हो गई है। कई राज्यों में कोरोना के एक्टिव मामले सामने आ रहे हैं। इन राज्यों में Jharkhand भी शामिल है। शनिवार को Jharkhand के देवघर जिले में फिर पाँच कोरोना संक्रमित मरीज मिले हैं। इसकी पुष्टि civil surgeon doctor Yugal Kishore Chaudhary ने की। Civil surgeon doctor Yugal Kishore Chaudhary ने बताया है कि शनिवार को देवघर सदर अस्पताल में विशेष रूप से कोविड नाइन्टीन की जांच की जा रही थी। जांच के दौरान पाँच लोग कोरोना संक्रमित मिले हैं। उन्होंने बताया है कि इनके पहले भी तीन कोरोना संक्रमित मिले थे, हालांकि अब उन तीनों की रिपोर्ट निगेटिव आ गई है। देवघर में खुला संथाल परगना का पहला सीएनजी स्टेशन। देवघर सारवा रोड स्थित कुंडा में शनिवार को संथाल परगना का पहला प्राकृतिक गैस आधारित सीएनजी स्टेशन का उद्घाटन गोड्डा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे ने किया। सांसद ने कहा है कि सीएनजी भविष्य का ईंधन है। पूरे दुनिया में पर्यावरण बचाने का माहौल है। पर्यावरण को बचाने के लिए यह सीएनजी कारगर होगा। बिजली पैदा करने में कोयला बड़ा उपयोगी है, लेकिन भारत पर दबाव है कि भारत कोयला आधारित बिजली का उत्पादन बंद करे।
कोयले से अगर बिजली उत्पादन नहीं करेंगे तो यूरेनियम व लिथियम आधारित सोलर की जरूरत पड़ेगी। आंजन धाम सहित चार स्थलों के लिए साढ़े छः करोड़ का प्रस्ताव। गुमला जिले के प्राचीन धार्मिक स्थलों एवं पर्यटन स्थलों के समुचित विकास के लिए रणनीति बनाकर काम कर रहा है। ऐसे तो पूर्व के समय में जिला के प्राचीन धार्मिक एवं पर्यटन स्थलों पर प्रशासनिक स्तर पर सरकारी फंड से योजना बनकर काम किया गया है, लेकिन अब जिला प्रशासन धार्मिक एवं पर्यटनों स्थलों के विकास के लिए फोकस करते हुए विकास का खाका तैयार कर काम कर रहा है। इस निमित्त जिला प्रशासन द्वारा गुमला जिले के चार प्राचीन धार्मिक स्थलों एवं पर्यटन स्थलों के समुचित विकास का खाका तैयार किया गया है। बता दें, जिला अंतर्गत प्राचीन धार्मिक स्थल डुमरी प्रखंड का टांगीनाथ धाम, सदर प्रखंड में प्रकृति की गोद में बसा आंजन धाम, पर्यटन स्थल पालकोट का गोबरसिल्ली व सिसई प्रखंड के नवरत्नगढ़ के विकास का खाका तैयार किया गया है। उपरोक्त चारों स्थानों का विकास के लिए जिला प्रशासन द्वारा साढ़े छः करोड़ रुपए का प्रस्ताव बनाकर सरकार को भेजा गया है। Jharkhand में पाँच अप्रैल से होगा सांसद सांस्कृतिक महोत्सव। राज्य के कलाकारों को प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से पाँच से सात अप्रैल तक सांसद सांस्कृतिक महोत्सव का आयोजन किया जा रहा है। कार्यक्रम के आयोजन की जानकारी देते हुए सांसद संजय सेठ ने कहा है कि युवा रंगमंच की ओर से इस कार्यक्रम का मकसद स्थानीय कलाकारों को मंच प्रदान करना है। कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य गांव और पंचायत स्तर पर छिपे प्रतिभावान कलाकारों को अपनी कला को दिखाने का अवसर प्रदान करना है। इस प्रतियोगिता में सांस्कृतिक मंत्रालय के चुनिंदा जज प्रतिभा को जज करेंगी। वहीं महोत्सव में भाग लेने वाले विजेता प्रतिभागियों को सर्टिफिकेट, मेडल एवं ट्रॉफी देकर सम्मानित किया जाएगा। महोत्सव में 10 साल तक के उम्र का कोई भी किशोर भाग ले सकता है। इच्छुक प्रतिभागी अरगोड़ा स्थित मोहन कॉम्प्लेक्स सांसद कार्यालय से संपर्क कर फॉर्म ले सकेंगे। Jharkhand में सात डिग्री तक गिरा तापमान। Jharkhand में कई दिनों से सुबह शाम तेज हवाओं के साथ हो रही बारिश की वजह से तापमान में बड़ी गिरावट आई है। पिछले 24 घंटे के दौरान अधिकतम तापमान में सात डिग्री तक की गिरावट दर्ज की गई। मौसम विभाग की ओर से रविवार को यह जानकारी दी गई है। बता दें, Ranchi के एयरपोर्ट स्थित मौसम केंद्र ने बताया है कि 2 अप्रैल 2023 को Ranchi और डाल्टनगंज के उच्चतम तापमान में मामूली वृद्धि दर्ज की गई है, लेकिन राज्य की दो लौह नगरी जमशेदपुर और बोकारो के अधिकतम तापमान में गिरावट दर्ज की गई। Ranchi, जमशेदपुर, डाल्टनगंज और बोकारो के न्यूनतम तापमान में भी गिरावट दर्ज की गई है। धनबाद जेल में मची अफरा तफरी, पगली घंटी पर दौड़े पुलिसकर्मी। धनबाद जेल में गैंगवार हो गया है। दरअसल पगली घंटी बजते ही भारी संख्या में पुलिस बल को जेल में भेजा गया। बताया जा रहा है कि कम से कम 100 जवान स्थिति से निपटने के लिए जेल के अंदर दाखिल हो गए हैं। यह भी बताया जा रहा है कि दर्जनों थाना की पुलिस को वहां भेजा गया।
दरअसल पगली घंटी का मतलब होता है टन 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 लगातार जेल से गूंजती आवाज़। यह घंटी बजते ही लोगों को समझ में आ जाता है कि जेल की पगली घंटी बज गई है। एक दो नहीं, जेल परिसर का यह घंटा लगातार पचास बार बजता है। बजते ही जेल के अंदर अनहोनी की आशंका का डर जेल अधिकारियों और कर्मियों के चेहरे पर छा जाता है। जमशेदपुर शहर की परिवहन व्यवस्था 2024 तक बदल जाएगी। Jharkhand सरकार के साथ मिलकर टाटा स्टील और जिला प्रशासन वर्ष 2024 तक परिवहन व्यवस्था को बदलने के मिशन पर काम कर रहा है। इसके तहत पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम को दुरुस्त किया जाना है और दो पहिया, तीन पहिया और चार पहिया वाहनों की संख्या को सड़कों पर कम किया जाना है ताकि प्रदूषण का स्तर कम किया जा सके। बता दें, पंद्रहवें वित्त आयोग की सिफारिश के मुताबिक नगर निकायों ने बीआईटी मेसरा के साथ एमओयू किया था। इसके तहत वर्ष 2022 में वैसे कारकों की तलाश की गई जिसके कारण यहाँ प्रदूषण ज़्यादा फैलता है। ट्राइबल सेल्फ रूल सिस्टम पर बोले सालखन। आदिवासी सेंगेल अभियान जिला समिति की बैठक जिला परिषद सभागार में पूर्व सांसद और आदिवासी सेंगेल अभियान के राष्ट्रीय अध्यक्ष सालखन मुर्मू की अध्यक्षता में हुई। बैठक को संबोधित करते हुए मुर्मू ने कहा कि आदिवासी गांव समाज को बर्बादी और गुलामी के जंजीरों में जकड़ने के लिए सर्वाधिक दोषी आदिवासी स्वशासन व्यवस्था या ट्राइबल सेल्फ रूल सिस्टम के नाम पर वंशानुगत नियुक्त मानकी मुंडा है। उन्होंने कहा है कि यह स्वस्थ जनतंत्र, संविधान, कानून और मानव अधिकारों को नहीं मानता है। लगभग सभी आदिवासी गांव समाज में नशापान, अंधविश्वास, राजनीतिक कुपोषण आदि जारी है। यह व्यवस्था इसको बढ़ाने का काम करता है। Hemant सरकार के खिलाफ निर्णायक लड़ाई के मोड में बीजेपी। Jharkhand में नियोजन नीति, भ्रष्टाचार और 2019 विधानसभा चुनाव के दौरान जनता से किए गए वादों को केंद्र में रखकर Jharkhand की भारतीय जनता पार्टी हेमंत सोरेन के नेतृत्व वाली महागठबंधन की सरकार से दो दो हाथ करने की तैयारी में है। बता दें, युवाओं को नौकरी, रोजगार, बेरोजगारी भत्ता, खराब होती विधि व्यवस्था जैसे मुद्दों को लेकर हेमंत सोरेन को अब तक की सबसे फ्लॉप सरकार होने का संदेश जनता के बीच ले जाने का पूरा खाका तैयार कर रखा है। हेमंत सोरेन की सरकार के खिलाफ युवाओं, महिलाओं, अनुबंधित कर्मचारियों में बढ़ते असंतोष से भाजपा के प्रदेश नेतृत्व के नेता उत्साहित हैं। उन्हें लगता है कि इन मुद्दों पर अभी से ही मोमेंटम बनाकर रखा जाए तो 2024 के लोकसभा चुनाव में परफेक्ट 14 और विधानसभा चुनाव में बहुमत के साथ सत्ता में वापसी की जा सकती है। भाजपा की रणनीति समाज के हर वर्ग को पार्टी से जोड़ने की भी है। इसलिए एक ओर जहां पार्टी ने हेमंत सोरेन को राज्य के विकास में अक्षम बताते हुए आंदोलन की रूपरेखा तैयार की है, वहीं दूसरी ओर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर, ज्योतिबा फूले जैसे नेताओं के जन्मदिन को धूमधाम से मनाने का फैसला लिया है।
हजारीबाग रामनवमी पर लाठी और तलवारबाजी खेल में 700 से अधिक घायल। Jharkhand के हजारीबाग जिले में रामनवमी जुलूस में तलवारबाजी और लाठीबाजी के खेल के दौरान करीब 700 लोग जख्मी हो गए। अधिकारियों ने शनिवार को यह भी जानकारी दी है। पुलिस अधिकारियों ने बताया है कि शुक्रवार रात लगभग आठ बजे शुरू हुआ रामनवमी उत्सव शनिवार रात आठ बजे संपन्न हो गया। भारी बारिश के बावजूद बड़ा ठाकुरबाड़ी इलाके के बोडोम बाजार में सदियों पुराने समारोह में इक्यानवे अखाड़ों ने हिस्सा लिया। अच्छी तरह से सजाई गई झांकियों के साथ समारोह में शहर के दो लाख से अधिक लोगों ने हिस्सा लिया है। अधिकारियों ने बताया है कि समारोह के दौरान किसी अप्रिय घटना की खबर नहीं है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.